Sub Meter का connection सही तरीके से करना सीखें। नमस्कार दोस्तों, सभी को मेरे YouTube channel electrical work learn easy में स्वागत है। Sub Meter का connection बहुत तरीके से किया जाता है। आज मैं आपको अच्छा और सेफ तरीका बताऊंगा कि किस तरह से Sub Meter का connection करना है। तो चलिए video को आगे बढ़ाते हैं। आप लोगों को समझने में आसानी हो, मैंने इसलिए यहाँ पे एक मेन मीटर रखा है, एक डीपीएमसीबी यानी डबल पोल एमसीबी, उसके साथ एक Sub Meter रखा हुआ है, उसके साथ फिर से एक डबल पोल एमसीबी और एक ये हाउस नंबर वन है और ये हाउस नंबर टू है। ओके, तो हम मेन मीटर का connection डीपीएमसीबी से करेंगे, उसके बाद हाउस नंबर वन को करेंगे, उसके बाद Sub Meter टू से फिर से हाउस नंबर टू को connection देंगे। ओके, अभी हम पहले तरीके से wiring करेंगे और जानेंगे कि ये सही तरीका है कि नहीं। ओके, तो चलिए video की स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मीटर पर पोल से एक रेड वायर आएगा और एक ब्लैक वायर आएगा, फेस और न्यूट्रल। उसके बाद मीटर के थर्ड और फोर्थ पॉइंट से न्यूट्रल और रेड वायर निकल के डीपीएमसीबी के नीचे वाले टर्मिनल पे चला जाएगा इस तरह से। अब डीपीएमसीबी के ऊपरी टर्मिनल पर हाउस नंबर वन का लोड जाएगा इस तरह से। अब Sub Meter का connection करते तो देखिए पहला तरीका इस तरीके से आप कर सकते हैं। Sub Meter का wiring पहले तरीके से कंप्लीट हो चुका है। ये wiring भी सही है, ठीक wiring है, लेकिन इसमें क्या problem हो सकता है तो देखिए, अगर किसी कारणवश आपका जो लोड नंबर वन था हाउस, उसके उसमें फॉल्ट हो जाता है और आपका जो एमसीबी लगा हुआ है अगर वो ट्रिप हो जाता है तो क्या हो जाएगा, आपका जो हाउस नंबर टू पे लोड गया है Sub Meter के थ्रू, तो वो Sub Meter भी ऑफ हो जाएगा, क्योंकि जो डीपीएमसीबी आपने मेन मीटर के साथ लगाया था उसके ऊपरी टर्मिनल से आपने Sub Meter पर wiring किया हुआ है। ओके, जब वो डीपीएमसीबी ट्रिप हो जाता है तो Sub Meter का connection भी बंद हो जाता है। ओके, तो आपको मैं अभी सही तरीका बताऊंगा कि किस तरह से करना है ताकि जब मेन मीटर का डीपीएमसीबी ट्रिप हो तब भी Sub Meter का लाइन चालू रहे। तो चलिए आगे video को आगे देखते हैं। मेन मीटर से लेके डीपीएमसीबी तक का connection सेम ही रहेगा इस तरह से। अब डीपीएमसीबी के ऊपरी टर्मिनल पर हाउस नंबर वन का लोड हमें जोड़ना है इस तरह से। अब हमें Sub Meter का connection डीपीएमसीबी के नीचे वाले टर्मिनल से करना है जो मेन मीटर के साथ डीपीएमसीबी लगा हुआ है इस तरह से। Sub Meter का connection हो चुका है डीपीएमसीबी के नीचे वाले टर्मिनल से। चलिए अब हम Sub Meter से आगे का connection कर लेते हैं। पहले तो ये दूसरा तरीका है Sub Meter का कनेक्शन करने का। और आपको बता दूं ये बहुत ही सही तरीका है Sub Meter Connection करने का, क्योंकि देखिए जब हमने डीपीएमसीबी के ऊपरी भाग से Sub Meter को लाइन दिया था तो क्या हुआ था कि जब ट्रिप होता है तो Sub Meter बंद हो जाता था। अभी हमने डीपीएमसीबी के नीचे वाले टर्मिनल से Sub Meter पे लाइन दिया है ताकि जब हाउस नंबर वन में कुछ फॉल्ट होने की वजह से जब एमसीबी ट्रिप हो जाए तो Sub Meter का लाइन बना रहे, वो चलता रहे, और हाउस नंबर टू में जो हमने Sub Meter के थ्रू लाइन दिया हुआ है वो कभी बंद ना रहे। ओके, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करना टोटली फ्री है। आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद आपके प्यार और सपोर्ट के लिए। Thank you very much. आप सबका दिन बहुत ही शुभ रहे।